Hello everyone, welcome back to another video. आज की वीडियो में डिस्कशन करने वाला हूँ VITEEE Exam 2024 जो कि 22 अप्रैल को हुआ था और 12:30 से लेकर 3 पीएम के बीच में हुआ था। मैं बताऊंगा पेपर का लेवल क्या था, स्टूडेंट का क्या फीडबैक रहा है, क्या Memory Based Question पूछ रहे हैं, और एग्जाम कल है वो क्या करे। मैं तुम सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ, मैंने तुम्हारे लिए whatsApp channel बनाया हूँ, ज्वाइन कर लो, वहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देता रहता हूँ, उतना भी करके चले जाओगे अच्छे मार्क्स तुम ला लोगे। सारे एग्जाम का सिर्फ PYQ वहाँ पे अपलोड करता हूँ। मेरा रिक्वेस्ट है तुम ज्वाइन कर लो, बहुत बेनिफिट होगा। चाहे मणिपाल, VIT, BITS, COMEDK, SRM, Thapar, WBJEE, सारे एग्जाम के रिगार्डिंग PYQ वहाँ पे अपलोड करता हूँ मैं। और वैसे बच्चे इसको पर्सनल डाउट आ रहा है Instagram पे आके पूछ सकते हो। मैं तुम सभी बच्चे से रिक्वेस्ट करता हूँ, जिस बच्चे का एग्जाम हो गया है, प्लीज डिस्क्रिप्शन में मैंने फीडबैक फॉर्म भरा हूँ, फीडबैक फॉर्म को भरना या फिर कमेंट सेक्शन में बता सकते हो किससे किससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है। चलो बताता हूँ आज का पेपर कैसा था। अगर मैं स्टूडेंट फीडबैक के ऊपर बात करूँ ना, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में कहाँ से क्वेश्चन आया वो मैं बताता हूँ। बट याद रखना आज तुम्हारा क्लास 11 से भी था, तुम्हारा 12 से भी था, और थोड़ा सा बोल सकते हो मॉडरेट क्वेश्चन पूछा गया है। बाकी एक ही सेक्शन है जो हमेशा से ईजी पूछा गया है, वो है एप्टीट्यूड और इंग्लिश सेक्शन, जहाँ पे लगभग 15 क्वेश्चन आते हैं, लगभग 7 मिनट दोगे सफिशियंट होगा। इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी कंप्लीट वीडियो बना दिया हूँ, कंप्लीट PYQ है। बताता हूँ एप्टीट्यूड में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए, कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है। देखो एप्टीट्यूड में बात करूँ मैं, तुम्हारा एक ही प्लेलिस्ट है, ये प्लेलिस्ट बनाया हूँ मैं, इसके बाहर एक भी क्वेश्चन आ गया तब मुझे बताना। बच्चे का फीडबैक भी होगा, कॉमेंट में तुम देखना, बच्चे बोल रहे हैं भैया आपने जो पढ़ाया उसके बाद एक क्वेश्चन भी नहीं आया है। मैं बोलूंगा जाओ इस प्लेलिस्ट को देख लो, इसके बाद तुम्हारा एक क्वेश्चन भी एग्जाम में नहीं छूटेगा, मैं गारंटी दे सकता हूँ। अगर एग्जाम में नहीं बना पाए तब मुझे बोलना भैया आपने बताया था उसके बाहर क्वेश्चन आ गया। हाँ डेटा अलग हो सकता है बट कॉन्सेप्ट इसके बाहर तुम्हारा नहीं होगा। अदरवाइज और कहीं से ही पढ़ना तुम पढ़ सकते हो, कोई इशू नहीं है। बट ट्राई करना clock, calendar, direction, number series, coding decoding, syllogism, data sufficiency, interpretation. ये मैं एक घंटे का वीडियो डाला हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे वाला चार्ट वाला क्वेश्चन सब आ रहा है तुम्हारा, ग्राफ देख क्वेश्चन पूछ रहा है, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कर लेना। बाकी ग्रामर पोर्शन पे तुम उतना फोकस मत करो, बेसिक क्वेश्चन पूछा जा रहा है और कॉम्प्रीहेंशन तुम्हारा बोल सकते हो टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ जैसा पूछा जाता है, सेम वैसा ही पूछा जा रहा है। मेरे सारे बच्चे से रिक्वेस्ट है प्लीज इस सेक्शन को इग्नोर मत करना, चाहे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स कुछ भी टफ आ सकता है, बट ये टफ नहीं आएगा, इस प्लेलिस्ट के बाहर एक क्वेश्चन भी नहीं आएगा, ठीक है। बताता हूँ मैं फिजिक्स केमिस्ट्री में किस किस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन आया है, ठीक है, ये तुम देख लोगे। अगर मैं बात करूँ केमिस्ट्री के ऊपर, याद रखना केमिस्ट्री में भी तुम्हारा बोल सकते हो 11 से भी तुम्हारा क्वेश्चन आ रहा है तुम्हारा। इससे पहले जितने भी एग्जाम हुए सब में मैक्सिमम क्लास 12 से था, बट आज, आज तुम्हारा 11 से आ रहा है। जिस बच्चे का कल एग्जाम है वो क्या करे, देखो मैं बताऊंगा, प्लीज पैनिक मत हो, ट्राई करो क्लास 12 पे ही फोकस करने का। और मोस्टली फॉर्मूला देख के जाओ, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं। मैथ्स में पूरा का पूरा पेपर फॉर्मूला बेस्ड है, बट पेपर लेंदी है तुम्हारा, ठीक है। बताता हूँ केमिस्ट्री में तुम क्या कर सकते हो। तो केमिस्ट्री में किससे किससे क्वेश्चन आए ये जो बता रहा हूँ स्टूडेंट का फीडबैक है। बाकी जो ये बच्चे एग्जाम देकर के आए प्लीज अपना फीडबैक जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में किससे किससे क्वेश्चन पूछा गया था, मेरा वीडियो हेल्पफुल है या फिर नहीं है। इक्विलिब्रियम से आया था, जीओसी से आया था, एटॉमिक स्ट्रक्चर से आया था, बताना था कौन सा कंपाउंड एरोमेटिक है कौन सा कंपाउंड एरोमेटिक नहीं है, मतलब इतना इजी क्वेश्चन पूछा जा रहा है तुम्हारा। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से आया था, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में नर्न्स्ट इक्वेशन से भी क्वेश्चन आया था, न्यूक्लियर से भी तुम्हारा आया था, फिजन फ्यूजन से तुम्हारा क्वेश्चन आया था। और याद रखना केमिस्ट्री भी तुम्हारा ईजी आ रहा, मतलब बहुत ईजी आ रहा है। याद रखना सबसे पहले तुम फोकस करना किसी पे तो नेमिंग रिएक्शन पे करो, नेमिंग रिएक्शन से बहुत क्वेश्चन तुम्हारे आ रहे हैं। अगर मैं मैथ्स में बात करूँ, मैं फिर से बता रहा हूँ, मैथ्स में कुछ चैप्टर बता रहा हूँ, उससे पहले फोकस करना, like vector, three D differential equation, area under curve, matrix determinants, इससे क्वेश्चन रहते ही रहते ही हैं। बट उसके अपार्ट तुम देखोगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से भी क्वेश्चन आ रहा है तुम्हारा, डिफरेंशिएशन से भी आ रहा है, डिफरेंशियल इक्वेशन से भी आ रहा है, पैराबोला से भी क्वेश्चन था तुम्हारा, कॉनिक सेक्शन तो इंपॉर्टेंट है ही, और बेस थ्योरम से भी क्वेश्चन आया, बच्चे बता रहे हैं तुम्हारा, क्वाड्रेटिक से भी क्वेश्चन था, ठीक है। फिजिक्स में बोलो कि फिजिक्स में तुम्हारा एटी परसेंट तुम्हारा बोल सकते हो क्लास ट्वेल्व से था, ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा बोल सकते हो अप्रॉक्स तुम्हारा क्लास इलेवन से पूछा गया है। बताता किस किस टॉपिक से क्वेश्चन आया तुम्हारा, इलेक्ट्रोस्टैटिक से आया, हीट से भी आया, थर्मोडायनेमिक्स से भी आया, मॉडर्न फिजिक्स से भी आया, मैग्नेटिक से भी आया, हार्मोनिक मोशन से क्वेश्चन भी आ गया, जबकि सिलेबस से निकाल दिया गया फिर भी इससे क्वेश्चन आया तुम्हारा। ऑसिलेशन से भी आया, वेव से आया, करंट इलेक्ट्रिसिटी से भी आया। मतलब बोल सकते हो इलेवन ट्वेल्व दोनों से मिक्सअप क्वेश्चन आया, फर्स्ट स्लॉट में भी सेकंड स्लॉट में भी। थर्ड स्लॉट का रिव्यू आ चुका है, मैं ट्राई करूंगा एज सुन एज पॉसिबल इसके रिगार्डिंग वीडियो बना देने का। शायद यहाँ पे एक आइडिया मिल गया होगा आज का पेपर कैसा है। जिस बच्चे का भी कल एग्जाम है, all the best from my side. जाओ एग्जाम देकर के आओ, पैनिक मत होना। ट्राई करना सबसे पहले aptitude सॉल्व करने का, aptitude करने के बाद ट्राई करना केमिस्ट्री करने का। केमिस्ट्री करने के बाद जो भी तुम्हारा अच्छा हो, अगर तुम्हारा फिजिक्स अच्छा हो तो फिजिक्स के पास जाओ, मैथ्स अच्छा हो तो मैथ्स के पास जाओ। मैं तो बोलूँगा फिजिक्स कर लेना, उसके बाद तुम मैथ्स के पास जाना, क्योंकि VITEEE exam सिर्फ टाइम मैनेजमेंट का खेल है। जो टाइम को अच्छे से मैनेज कर लेगा वो अच्छे मार्क्स ला लेगा। शायद यहाँ पे कंप्लीट आइडिया हो गया होगा। बस मैं इतना रिक्वेस्ट करता हूँ, डिस्क्रिप्शन में मैंने एक Students Feedback Form दिया हूँ, प्लीज उस फीडबैक फॉर्म को फिल करना। उससे जो बच्चे कल एग्जाम देने के लिए आएंगे उसका हेल्प हो जाएगा, और नेक्स्ट ईयर जो बच्चे आएंगे उसका भी हेल्प हो जाएगा। बस इतना ही रिक्वेस्ट करता हूँ। और लगता हो मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब कर ले। Hope this information informative for you. Comment section में बताना मेरे वीडियो से हेल्प हो रहा है फिर नहीं हो रहा है। Thank you.